Hello student, welcome to my channel. आज हम functional analysis का चैप्टर नंबर फाइव Hilbert space की थ्योरम नंबर फिफ्टीन करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने orthonormal basis की डेफिनेशन की थी, अब हम थ्योरम नंबर फिफ्टीन करेंगे। Every non zero Hilbert space H has an orthonormal basis. मतलब हमारे पास क्या है, नॉन जीरो Hilbert space हैं वो हमेशा क्या होते हैं, orthonormal basis होते हैं। Orthonormal basis क्या होते थे, जिसमें हमारे पास A is equal to U alpha था। यू अल्फा हमारा क्या था, orthonormal basis. If it is maximum, अगर ए मैक्सिमल था then A is subset of E, where E हमारे पास क्या था, some orthonormal subset of H था। देन ई इज या तो ए के इक्वल होता था या ए को हम एक्सटेंड नहीं कर सकते थे। Since H is not equal to zero, हमने क्या ले लिया कि हमारा जो Hilbert space है वो क्या है, नॉन जीरो है। इसका मतलब इसमें कोई भी एक एलिमेंट जरूर होगा, तो हमने ले लिया x, किसको बिलोंग कर रहा है, h को। इसका मतलब हमारा जो x है वो नॉट इक्वल टू जीरो होगा। देन हमने क्या लिया, s is equal to x comma norm of x। ये हमारे पास क्या है, ऑर्थोनॉर्मल सबसेट ऑफ h है, क्योंकि ये क्या है, इक्वल टू वन है। वन कैसे आएगा, अगर इस पे नॉर्म अप्लाई करेंगे तो norm of x upon norm of x आ जाएगा, तो दोनों को कैंसिल करके वन आ जाएगा हमारे पास। लेट कर लिया अब हमने टो, इसको हम क्या बोलते हैं, टो कर, टो बोलते हैं। A, A is subset of H, A is superset of H, इसको हम सबसेट बोलते हैं और इसको सुपरसेट बोलते हैं। इसका मतलब ए छोटा होता है एच से, इसका मतलब होता है बड़ा होता है, ए बड़ा है हमारा एस से। ए हमारे पास क्या है, ऑर्थोनॉर्मल सबसेट है एच का। एच हमारे पास क्या है, Hilbert space है, जो क्या है, non zero. Since S is subset of H, अब हमने ए की जगह एस ले लिया, S is subset of H और S is superset of S। इसका मतलब एस भी हमारा ऑर्थो सब, ऑर्थोनॉर्मल सबसेट बन गया। इसका मतलब हमारा जो टो है वो नॉट इक्वल टू फाइव आ जाए, आ जाएगा, क्योंकि इसमें जो एस एलिमेंट है वो वेरी कर गया। मतलब हमारा जो सेट है वो एम्प्टी नहीं है, क्योंकि उसमें एक एलिमेंट हमारा एग्जिस्ट कर गया। डिफाइन दी रिलेशन, ये हमने रिलेशन डिफाइन कर लिया, मतलब A one is less than equal to A two if and only if A one is subset of A two. मतलब पहले ये लेकर चलेंगे, इसको प्रूव करेंगे, फिर इसको लेकर चलेंगे, इसको प्रूव करेंगे।
फर्स्ट हमने शो करना है tau comma less than equal to is a partially ordered set. Partial order set में हम क्या करते हैं, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। रिफ्लेक्सिव में क्या होता है, A is subset of A, इसका मतलब A is less than equal to A. ये तो बहुत इजी था। अब हम रिफ्लेक्सिव में, में दो होते हैं हमारे, सॉरी एंटीसिमेट्रिक में हमारे दो होते हैं, ट्रांजिटिव में तीन एलिमेंट्स होते हैं। तो ए वन ए टू ले लिया, ये बहुत इजी होता है क्योंकि हमने ये छोटी क्लासेस में भी प्रूव किया है। सच दैट, इसका मतलब A one is less than equal to A two या A two is less than equal to A one, मतलब ए वन ए टू का सबसेट होगा या ए टू ए वन का सबसेट है। दोनों को कंबाइन किया तो दोनों इक्वल आ गए। अब हमने तीन टर्म्स ले ली, तीन में क्या आ गया, A one is less than equal to A two less than equal to A three, मतलब A one is less than subset of A two, A two किसका सबसेट है, ए थ्री का। इसका मतलब ए वन ए थ्री का भी सबसेट होगा, मतलब A one less than equal to A three. तो इस तीनों एलिमेंट से हमारा क्या प्रूव हो गया, पार्शियल ऑर्डर सेट प्रूव हो गया। अब हमने क्या ले लिया, एक इंडेक्स ले लिया, A alpha, alpha belongs to capital lambda, be the ordered chain in lambda. हमारे पास क्या है, एक ऑर्डर चेन है, मतलब ए किसका इक्वल होगा, यूनियन ऑफ ए अल्फा का। मतलब इसको भी हमने अब क्या प्रूव करना है, ऑर्डर चेन करना है। तो S is subset of A alpha for all, alpha किसको बिलोंग कर रहा है, कैपिटल लैम्डा को। इसका मतलब एस किसको बिलोंग सबसेट हो गया, यूनियन ऑफ ए अल्फा का। ये किसके इक्वल है, ए के। तो S is subset of A. ये देखो यहाँ पे मैंने करके भी दिखाया है। S is subset of A alpha, A alpha किसका सबसेट है, यूनियन ऑफ ए अल्फा। इसका मतलब S is subset of union of A alpha, और यूनियन ऑफ ए अल्फा किसके इक्वल है, ए के। आप ये स्टेप भी अपनी कॉपी पे नोट कर सकते हैं। अब देखो हमारे पास क्या आ गया, S is subset of A. अब हम लेट क्या करके चले थे कि A is subset of H. अगर एस ए का सबसेट है और ए एच का सबसेट है तो एस भी किसका सबसेट होगा, एच का होगा। ये देखो कैसे बना। अब हमने प्रूव करा है कि S is subset of A, ये हम लेके चले हैं, अज्यूम करके चले हैं कि A is subset of H. अगर एस ए का सबसेट है तो इसका मतलब क्या होगा, एच भी ए भी एच का सबसेट जरूर होगा। ये देखो लिख दिया clearly A is subset of H. इसका मतलब हमें ए को भी हम क्या प्रूव करेंगे, orthonormal subset of H prove करेंगे। तो इसको प्रूव करते हैं। पहले हम रिवाइज कर लेते कि हमने क्या क्या किया।
सबसे पहले हमने क्या ले लिया, एक एच Hilbert Space ले लिया जो नॉन जीरो है। नॉन जीरो है तो इसमें एक एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा, वो भी क्या होगा, नॉन जीरो होगा। उसके बाद हमने कंडीशन ले ली एस किसके इक्वल है, x comma norm of x के, जो क्या है हमारा ऑर्थोनॉर्मल सबसेट है। उसके बाद हमने टो लेट किया कि A is subset of H और A is a superset of S, और ए हमारा पास क्या है, ऑर्थोनॉर्मल सबसेट ऑफ एच है। उसके बाद हमने एक एस सबसेट ले लिया था, इसका मतलब ये भी हमारा वेरी कर गया था, तो हमारा जो टो है वो नॉट इक्वल टू फाइव हो गया क्योंकि इसमें एक एस सबसेट भी एग्जिस्ट कर गया। उसके बाद हमने रिलेशन फाइंड प्रूव किया A one less than equal to A two if and only if A one is subset of A two. तो हमने पार्शियल ऑर्डर सेट से रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव से हमारा पार्शियल ऑर्डर सेट प्रूफ किया। देन उसके बाद ए अल्फा को प्रूफ किया कि ये क्या है, एस किसका सबसेट है, ए का। अगर एस ए का सबसेट है तो इससे क्लियर होता है कि ए सब किसका सबसेट है, एच का। नाउ अब हमने प्रूव करना है कि ए हमारे पास क्या है, ऑर्थोनॉर्मल सबसेट ऑफ एच है। उसके लिए हमने यू और वी ले लिए। यू और वी हम किसको बिलोंग कर रहे हैं, हमारे ए को बिलोंग कर रहे हैं। अगर ए को बिलोंग कर रहे हैं तो यूनियन को भी बिलोंग करेंगे, क्योंकि हमने शुरू में लिया है कि ए किसका इक्वल है, यूनियन ऑफ ए अल्फा, और अल्फा किसको बिलोंग कर रहा है, कैपिटल लैम्डा को। इसका मतलब यू बिलोंग कर रहा है ए अल्फा को, वी बिलोंग कर रहा है ए बीटा को, और अल्फा बीटा दोनों किसको बिलोंग कर रहे हैं, कैपिटल लैम्डा को। इसका मतलब क्या आ गया, A alpha is subset of A beta या A beta is subset of A alpha. सबसे पहले हम विदाउट लॉस ऑफ जनरलिटी ये ले लिए कि ए अल्फा किसके छोट किससे छोटा है, ए बीटा से। अगर ये छोटा है तो बाय पीछे वाले रिलेशन से ले लिया कि A alpha is subset of A beta, क्योंकि अगर ये है देन ये है हमारे पास, क्योंकि इफ एंड ओनली इफ था ना हमारे पास पीछे। Since U belongs to A alpha जो हम लेके थे, ले थे, वी किसको बिलोंग कर रहा था, ए बीटा को, और ये आ गया A alpha is subset of A beta. इसका मतलब क्या बन गया हमारे पास, यू ते V belongs to A beta और ए बीटा भी हमारे पास एक orthonormal subset of Hilbert space आ गया। पहले हमने ए अल्फा को ऑर्थोनॉर्मल लिया था, अब हमारे पास टू एलिमेंट्स आ गए, टू सबसेट्स आ गए कि ए अल्फा भी हमारा ऑर्थोनॉर्मल सबसेट है और ए बीटा भी हमारा ऑर्थोनॉर्मल सबसेट है। उसके बाद हमने ये डेफिनेशन लगा दी Hilbert Space की, अगर दोनों इक्वल होते हैं तो वन के, अदर इक्वल नहीं है तो जीरो के। इसका मतलब ए किसको बिलोंग करेगा हमारा, टो को, क्योंकि टो में था ना कि A is orthonormal subset of H. ये देखो A is orthonormal subset of H, ये किसका था, टो का।
सो, यहाँ से क्लियर हो गया कि ए किसको बिलोंग कर रहा है, टो को। Also A alpha is subset of A, क्योंकि सबसे बड़ा सेट हमारा कौन सा है, ए है। For all alpha belongs to capital lambda, A alpha is less than equal to A, मतलब ए हमारा क्या है, अपर बाउंड बन गया। बाय यॉन्स लेमा, ये हमने पीछे प्रूव किया था। ये देखो मेरी बुक में पेज नंबर फाइव है, जो जब आगे डेफिनेशंस दी होती हैं वहां पे लिखा हुआ है योन्स लेमा क्या होता है। Every chain C is poset P less than equal to have has a upper bound. अगर इसका कोई भी अपर बाउंड होता है तो इस चेन को हम क्या बोलते हैं, मैक्सिमम एलिमेंट बोलते हैं। अब हमारे पास एक अपर बाउंड आ गया तो इसको हम क्या बोलेंगे, मैक्सिमम एलिमेंट बोलेंगे। ये देखो हमारे पास एक अपर बाउंड आ गया तो इसका मतलब हम टो को क्या बोलेंगे, मैक्सिमम एलिमेंट बोलेंगे। यही हमने प्रूफ करना था। Hence there exist a orthonormal basis for a non zero Hilbert space H. तो इसमें हमारी जो orthonormal basis है वो एग्जिस्ट कर गई। तो इसी के साथ हमारी जो थ्योरम है वो कंप्लीट होती है। अगर आपको किसी भी स्टेप में डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये थ्योरम थोड़ी सी इजी है, जो हमने राइस फिशर्स थ्योरम की थी वो थोड़ी सी क्रैमिंग थी, बट ये बहुत इजी है, तो इसको आप अच्छे से कर सकते हैं क्योंकि इसमें जो रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव है ये हमने पहले भी बहुत बार किया है, तो ये जो स्टेप्स है ये तो बहुत इजी हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम थ्योरम नंबर 16 करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है, और ये थ्योरम हमें 16 मार्क्स में आएगी। Thank you.